जय माता दी। अब हम देखते हैं 2023 में धनु राशि वालों के लिए क्या आ रहा है। धनु राशि वालों के लिए 2023 में क्या आ रहा है, कृपया मार्गदर्शन करें। देखिए, धनु राशि वालों के लिए कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसकी समाप्ति होने वाली है आपके लाइफ में। कोई ऐसे रिश्ते हैं, कोई ऐसे लोग हैं, ठीक है, जो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा ईगो स्टिक मुझे ऐसा लग रहा है, बहुत ज़्यादा निगेटिविटी, मतलब ना ऐसा लग रहा है आप में से कुछ लोग, देखिए मुझे यहाँ पर दो ग्रुप नज़र आ रहा है। एक तो आप बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल हैं, बहुत ज़्यादा आपका जो इंट्यूशन पावर है बहुत ज़्यादा अच्छा है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है कि कुछ लोग तो आपके लिए बहुत अच्छा सोच रहे हैं, लेकिन कुछ लोगों के मन में आपके लिए उतना ज़्यादा अच्छा यहाँ पर मुझे नज़र नहीं आ रहा है, क्योंकि फोर नंबर और यहाँ पर मुझे तेरह नंबर तो किसी ना किसी चीज़ की देखिए समाप्ति होगी। ऑलरेडी यहाँ पर धनु राशि हम सब जानते हैं कि शनि की साढ़े साती जो है अभी समाप्त होने वाली है ना पूरी तरीके से। तो एक तो ये समाप्ति, ऐसा लग रहा है कि निगेटिविटी, देखिए मैं हमेशा कहती हूँ कि शनिदेव जी जो हैं हमारे कर्म के, मतलब कर्म जो हम करते हैं उसी का फल देते हैं। तो जिस तरीके सभी का अलग अलग होगा, जितने भी धनु राशि वाले, तो कहीं ना कहीं मुझे दो ग्रुप यहाँ पर नजर आ रहा है कि देखिए आपके लाइफ में आपके आसपास ऐसे कोई लोग हैं जिनके अंदर काफ़ी ज़्यादा, मतलब जैसे कहते हैं ना कि आपको कुछ ना समझना, इस तरीके की जो स्थिति है, ऐसे लोगों से आप आप डिस्टेंस, मतलब आपका ऑलरेडी डिस्टेंस होने लग जाएगा। यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है, क्योंकि डेथ का कार्ड मुझे ये बता रहा है आपके लाइफ में जितनी भी कार्मिक स्थिति है, क्योंकि जब मैं यहाँ पर बैठ रही थी, सफल कर रही थी, तो आपके लिए आया था जस्टिस, है ना। तो कहीं ना कहीं आपको एक जस्टिस, आपके लाइफ से जो भी कार्मिक स्थिति है वो समाप्त होने वाली है। ऑलरेडी तेरह तारीख को मुझे लग रहा है, तेरह जनवरी को बहुत लोगों के लाइफ से, तेरह जनवरी तेरह फरवरी को बहुत लोगों के लाइफ से, आपके लाइफ से जो कार्मिक स्थिति है वो समाप्त हो चुकी है। आने वाले समय में और भी अच्छे से क्लीन होगी। आप में से बहुत लोग जो स्पिरिचुअल जर्नी में है, आपका इंट्यूशन बहुत ज़्यादा बढ़ने वाला है, ऐसा लग रहा है यहाँ पर अट्ठारह, तो कहीं ना कहीं जब आप ये रीडिंग देखेंगे अठारह महीने के अंदर या किसी भी प्रकार से नाइन अट्ठारह है ना ट्वेंटी सेवन, इसमें आप अपने कार्मिक स्थिति से और निगेटिविटी से पूरी तरीके से हट जाएंगे। कुछ लोगों के लिए, कुछ लोगों के लिए मुझे यहाँ पर निगेटिविटी नज़र आ रहा है जो बहुत अच्छे तरीके से हट जाएगा पूरी तरीके से। आप जिनको भी अपना इष्ट देव जी मानते हैं, जिनको भी गुरुदेव जी मानते हैं, आप उनके शरण में पूरी तरीके से रहिए। जो भी स्थिति है, देखिए यहाँ पर डरने वाली कोई बात है ही नहीं, क्योंकि सारी चीज़ें तो ऑलरेडी आपके लिए डेथ का कार्ड है, सारी चीज़ें तो ऑलरेडी समाप्त हो रही है। आपके लाइफ में जो भी स्ट्रगल है, जो भी कंफ्यूजन है, जो भी आपके पर्सनल लाइफ में, प्रोफेशनल लाइफ में, आपके SPRITUAL GROWTH में जो भी बाधाएं हैं वो समाप्त होने वाली है। मार्च के मंथ में आपको कुछ गुड न्यूज़ यहाँ पर मिल सकता है। अगर आप महिला है, अगर आपकी मैरिज नहीं हुई है तो आपके लिए कोई रिश्ता अच्छा आ सकता है। अगर आप मेल देख रहे हैं चाहे फीमेल देख रहे हैं, आपके लाइफ में मार्च के मंथ में कुछ गुड न्यूज़ मुझे आते हुए यहाँ पर नजर आ रहा है। देखिए यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि आप, अगर आप मैरिड हैं, ठीक है, तो आपके मैरिड लाइफ में एक बहुत ही खूबसूरत न्यू बिगनिंग होगी। और अगर आप अनमैरिड हैं तो आपकी जो मैरिज है ऐसे पर्सन से होगी जो काफ़ी ज़्यादा लविंग और केयरिंग होगी। और अगर आप मैरिड भी है तो भी आपके लाइफ में जो भी आपके मैरिड लाइफ में भी कुछ निगेटिविटी थी यहाँ पर नज़र आ रहा है, कुछ कार्मिक स्थिति चल रही थी, तो देखिए यहाँ पर वो जो कार्मिक स्थिति है, वो जो स्टक स्थिति है, उससे आप हट जाएंगे। कहीं ना कहीं फोर फोर यहाँ पर भी नज़र आ रहा है। तो मुझे आपके लिए यहाँ पर सेवन नंबर फोर नंबर, देखिए आपका और आपके पार्टनर का पास्ट लाइफ कनेक्शन जो है हो सकता है, ये हो सकता है आपके बर्थ चार्ट में, आपके बर्थ चार्ट में जहाँ पर जैसे हम राहु केतु का बताते हैं ना, उस तरीके से मुझे यहाँ पर नजर आ रहा है। तो आपका आपके पार्टनर से बहुत लंबे समय से पास्ट लाइफ कनेक्शन यहाँ पर नजर आ रहा है, जिसकी वजह से कुछ कार्मिक स्थिति से आप लोग निकलेंगे, आप दोनों ही निकलेंगे। हो सकता है क्या यहाँ पर आपके पार्टनर का भी जो ईगो है वो भी, या आप दोनों में से किसी का भी जो ईगो है वो हटेगा यहाँ पर, और वो जो अपने मन की भावनाओं को आपसे शेयर नहीं कर पाते थे किसी भी वजह से, क्योंकि अभी मुझे यह फील हुआ कि उनके थ्रोट चक्र में थोड़ा सा दिक्कत था, तो वो जो थ्रोट चक्र में उनका दिक्कत था और वो किसी से, जैसे कि कहते हैं ना कि एक ईगो रहता है इंसान के अंदर, तो वो चीज़ें वो शेयर नहीं कर पाते। अब वो आपसे सारी बातें शेयर करेंगे, आपसे कोई भी बात वो छुपाने की कोशिश भी नहीं करेंगे। अभी तक जो भी स्थिति थी बहुत अलग थी और अब आने वाले समय में आपके लिए वो स्थिति बहुत ज़्यादा चेंज होने वाली है यहाँ पर, क्योंकि कहीं ना कहीं वुमेन होल्डिंग हार्ट, आप बहुत ज़्यादा मतलब जैसे हम कहते हैं ना कि आप अपने पार्टनर के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा फील करते हैं, बहुत ही मतलब आप बहुत अच्छे एक व्यक्तित्व हैं, यहाँ पर मुझे ये नज़र आ रहा है। तो यही चीज़ आपके पार्टनर समझेंगे आपके लिए और उसके बाद उनके अंदर जो चेंज आएगा वो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव चेंज रहेगा। ये पूरी तरीके से डिवाइन जी की ब्लेसिंग तो आपके पर्सनल लाइफ में मुझे एक न्यू बिगनिंग और आपके प्रोफेशनल लाइफ में भी एक न्यू बिगनिंग मुझे नज़र आ रहा है। ठीक है, अब हम देखते हैं आपके लिए यहाँ पर, देखिए हमने यहाँ पर तो आपके लिए निकाल लिया है एनर्जी कार्ड। अब हम देखेंगे आपके लिए मूनोलॉजी कार्ड से आपके मन की स्थिति क्या रहेगी, हम देखेंगे धनु राशि। देखिए मुझे कुछ लोग आप में से कुछ लोग कंफ्यूज होते हुए नजर आ रहे हैं, ठीक है, कुछ एक ग्रुप है जो कंफ्यूज हो सकते हैं कि क्या ये मेरे आ, सोल कनेक्शन में है। तो आपके लिए मुझे ऐसा भी, क्योंकि आप देखे हैं कि अभी कंफ्यूजन वाली स्थिति यहाँ पर मुझे नजर आई है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि आप जो ट्रू हैं, आपके अंदर जो सच्चाई है, वो जो चीज़ें हैं वही आपके लिए काफ़ी ज़्यादा आपको ग्रोथ तक लेकर जाएगी आपके पर्सनल लाइफ में, आपके प्रोफेशनल लाइफ में और आपके स्पिरिचुअल लाइफ में। आपका जो ड्रीम है, आप योजनाएँ बनाइए कहीं ना कहीं और वो ड्रीम को आप पूरा करने की पूरी कोशिश कीजिए। आप जितना ज़्यादा आप कोशिश करेंगे, जितना आप मेहनत करेंगे, आपको उस मेहनत का फल उतना ज़्यादा अच्छे से मिलेगा। कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि आप दुनिया अपनी रियल रियल साइड, आपके अंदर कितना कॉन्फिडेंस है, आपके अंदर कितना ज़्यादा क्रिएटिविटी है या आपके अंदर कितना ज़्यादा पॉजिटिविटी है, ये आप लोगों को दिखाएंगे, दिखाएंगे नहीं, वो खुद ही देखेंगे। यहाँ पर ऐसी एनर्जी नज़र आ रही है। ये मुझे ऐसा लग रहा है किसी भी प्रकार से, या तो ये पूर्णिमा के समय में ये हो सकता है, मुझे बहुत ज़्यादा ये पूर्णिमा के समय में नज़र आ रहा है। और आपको, आपको अपने प्रश्न, आपने कुछ प्रश्न किया था, ठीक है, पिछले फुल मून में, उसका आपको जो उत्तर है या तो आपको ड्रीम के द्वारा प्राप्त हो गया है या किसी के मार्गदर्शन से आपको प्राप्त होने वाला है। यहाँ पर मुझे ऐसी एनर्जी आ रही है। अब हम आपके लिए देखेंगे आपके एंसेस्टर्स आपको क्या बताना चाहते हैं। लंबे समय से आप जिस स्टक सिचुएशन में हैं उससे निकलने के लिए आपके साथ, मुझे देखिए यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि आप सबसे पहले तो मुझे आपके लिए उपाय लग रहा है पूरे साल भर आप गणपति जी का पूजन करें और सूर्यदेव जी में आप जल अर्पण करें, प्रणाम कीजिए किसी भी प्रकार से, क्योंकि कहीं ना कहीं आपके लिए एक ग्रोथ और सक्सेस की शुरुआत होने वाली है, बहुत ही अच्छे से शुरुआत होने वाली है। क्योंकि यहाँ पर ऐसा लग रहा है आपने जो भी, जो भी कर्म किया, यहाँ पर भी आप देखिए जो भी आपने बीज बोया है वो एक बहुत ही खूबसूरत फ्लोरिंग होगा आपके लाइफ में। और स्काई फादर, कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि आप में से कुछ लोग, मुझे ऐसा लग रहा है आपके जो एंसेस्टर्स है, जो आपके एंसेस्टर्स है उसमें ये हो सकता है ना कि आपके मतलब कोई मेल फिगर, ठीक है, मुझे यहाँ पर फीमेल फिगर भी नज़र आ रहे हैं, लेकिन मुझे मेल फिगर बहुत ज़्यादा नज़र आ रहे हैं। और ये भी मुझे नज़र आ रहा है कि आप में से कुछ लोग माता जी को बहुत ज़्यादा मानते हैं और कुछ लोग श्री हनुमान जी, मतलब श्री हनुमान जी, भोले बाबा जी, मतलब जैसे कि हम कहते हैं ना देवी देवता, बहुत ज़्यादा आप मानते हैं, उनकी कृपा बहुत ज़्यादा है आपके ऊपर। और आपके लिए मुझे ऐसा लग रहा है कुछ लोगों के लिए जो स्पिरिचुअल जर्नी में बहुत आगे बढ़ने वाले रहेंगे, आपको ईगल, ठीक है, आपको ईगल या तो उनकी आवाज़ सुनाई देगी, उनका चित्र दिखेगा, किसी भी प्रकार से आपको ये समझ में आ जाएगा कि आप स्पिरिचुअल जर्नी में बहुत आगे बढ़ रहे हैं। और यहाँ पर किसी भी प्रकार से आपको कोई मेंटोर मिल सकते हैं ऑलरेडी। अगर आप किसी को गुरु मानते हैं, गुरु देव जी की आपकी बहुत कृपा है आपके ऊपर और आपको कोई मेंटोर मिल सकते हैं। बहुत ही अच्छी जो है आपके लिए यहाँ पर जो है निकल कर आया है रीडिंग, क्योंकि कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि आप में से कुछ लोग यही कंफ्यूज हो रहे हैं कि आप हम क्या करें, आगे क्या करें, तो उसके लिए आपको मार्गदर्शन आपके लिए आने वाला है। आपको कोई मेंटोर मिलने वाले हैं ऑलरेडी, या तो आप किसी मेंटोर को मानते हैं, आप किसी गुरुदेव जी को, इष्ट देव जी को मानते हैं, उनकी कृपा आपके साथ बहुत ज़्यादा है यहाँ पर मुझे नज़र आ रहा है। आप में से कुछ लोगों को पानी अच्छे से पीने की आवश्यकता यहाँ पर मुझे ऐसे भी नज़र आ रहा है। दूसरा मुझे आपके लिए वाटर वाला जो प्लेस रहेगा, ठीक है, आप ऑलरेडी अंदर से बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो चुके हैं। देखिए आपके साथ जो कुछ भी हुआ है पास्ट में, उससे आप बहुत ज़्यादा अंदर से, आंतरिक रूप से आप बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हुए हैं, ये मुझे नज़र आ रहा है। आप अपने आप अपने आप में खुश रहेंगे। यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है लगभग दो तीन महीने के बाद, है ना, फरवरी मार्च के मंथ, वो आप अपने आप में ही खुश रहेंगे। कौन क्या कह रहा है, कौन क्या कर रहा है, इससे आप बहुत ज़्यादा, बहुत हद तक आपके अंदर एक परिपक्वता, एक मैच्योरिटी आई है। पहले देखिए आप अच्छे पहले भी थे, अभी भी हैं, इनोसेंस, लेकिन वो इनोसेंस एक मैच्योरिटी में बदलने वाला है फरवरी मार्च के मंथ में। आप में से कुछ लोग किसी भी प्रकार से कला से जुड़े हुए नजर आ रहे हैं, रचनात्मक कार्य से जुड़े हुए नजर आ रहे हैं। और आप लोग जब भी आप कहीं अगर आप जाना चाहें, घूमने जाना चाहें, तो आप लोगों को वाटर कहीं पर भी जहाँ पर वाटर है या ऐसे प्रकृति के करीब आप रहना बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे। कहीं ना कहीं आपके लिए ऐसा लग रहा है जैसे कि मुझे कन्फ्यूज़न नज़र आ रहा था, तो वो जो कन्फ्यूज़न है कि मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ, मेरे अपने या फिर मेरे दोस्त या फिर जो भी है, इन्होंने मेरे साथ ऐसा क्यों किया, तो कहीं ना कहीं आपके लिए मार्गदर्शन है, डिवाइन जी की ब्लेसिंग है कि आप एक उच्च स्तरीय सोल हैं, ठीक है, आपका एक लाइफ पर्पस है। आपके लिए साईं बाबा जी का मार्गदर्शन है। जब आप आगे बढ़ेंगे, देखिए आपके साथ असेंडेंट मास्टर भी आपके साथ है, तो कहीं ना कहीं आप जब आगे बढ़ेंगे, जब आप पीछे मुड़ के देखेंगे कि आपके साथ ये सब क्यों हुआ, कैसे हुआ, आपको समझ में आ जाएगा आपको आगे बढ़ना था। इसलिए अगर आप इस अटैचमेंट में रहते तो आप आगे नहीं बढ़ पाते। तो इसलिए दुखों का सामना कीजिए। आपके लिए जो भी आपको लगता है कि आपने संघर्ष किया, आपने दुखों का सामना किया, वो इसलिए किया क्योंकि आप आगे बढ़ सके, आप सक्सेस और ग्रोथ आप पा सके। कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कृपा आपके साथ यहाँ पर मुझे फिर से लग रहा है आपके गुरुदेव जी की, आपके इष्ट देव जी की बहुत ज़्यादा कृपा है। तो बहुत ही खूबसूरत एनर्जी निकल कर आई। मुझे अभी ऐसा भी लग रहा है आप में से कुछ लोग यहाँ पर रीडिंग सुनते हुए इमोशनल हो सकते हैं या कोई रो रहे हैं, ठीक है। मुझे ऐसी एनर्जी यहाँ पर फील हो रही है क्योंकि मुझे पूरी एनर्जी यहाँ पर आ रही है, ठीक है। आप में से कुछ लोग इतने दुखी हैं कि आप इतना टूट चुके हैं कि आप रो रहे हैं, या तो आप आज रोए हैं या आप जिस दिन रीडिंग देख रहे हैं उस वक्त आपके अंदर बहुत ज़्यादा इमोशन है। और वो यही कारण है कि दुखों का सामना की जाए है कि आपने जो भी चीज़ें आपने संघर्ष किया है उसका आपको बहुत ही खूबसूरत जो है रिवार्ड, आपको फ्रूटफुल रिजल्ट आने वाले समय में प्राप्त होने वाला है। तो आप सब अपना ख्याल रखें, बहुत ही खूबसूरत एनर्जी, टेक केयर।